आज है हमारा Revise Day और आज के दिन हम पीछे सिखाए गए सभी लेसन्स को रिवाइज करेंगे। आज के Revise Day में हम रिवाइज करेंगे मॉडल्स, जो कि आप पिछले लेसन्स में पढ़ चुके हैं। जैसे कि आप पिछले लेसन में पढ़ चुके हैं कि सकदा है शब्द के लिए कैन या मे का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप कहीं पर राइटिंग या कोई स्पीकिंग कर रहे हैं और आपको वहाँ पर सकदा है शब्द से कोई सेंटेंस बनाना है या बोलना है, तो वहाँ पर आप अपने सब्जेक्ट के साथ कैन या मे वर्ड का इस्तेमाल करेंगे और उसके साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का भी इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद आपने पढ़ा कि जिन वाक्यों में चाहिदा शब्द का इस्तेमाल होता है वहाँ पर आपने शुड और मस्ट का इस्तेमाल सीखा था। तो अगर आप कोई सेंटेंस बना रहे हैं या कोई स्पीकिंग या राइटिंग कर रहे हैं जहाँ पर आपको कोई सेंटेंस चाहिदा से बनाना है, तो वहाँ पर आप शुड या मस्ट वर्ड का इस्तेमाल करेंगे और इसके साथ भी आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हम आपको एक बात बताना चाहते हैं कि यहाँ चाहिदा शब्द का मतलब ये नहीं है कि किसी को चाहना। यहाँ पर चाहिदा शब्द का मतलब है कि किसी को ये काम करना चाहिए। जब किसी काम को करना ज़रूरी हो कि उसको ये काम करना चाहिए, तो वहाँ पर चाहिदा शब्द के लिए शुड और मस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप कहीं किसी राइटिंग में या रीडिंग में या स्पीकिंग में अगर आपको चाहिदा शब्द से कोई सेंटेंस बनाना है, या कहीं पर आप देखें कि जैसे कि सरकार नु ए काम करना चाहिदा है, तो वहाँ पर आप चाहिदा शब्द के लिए शुड या मस्ट वर्ड का इस्तेमाल करेंगे। और बिल्कुल इसी तरीके से अगर किसी वाक्य में आप देखें सखिया या सकदा सी या पैंदा है या पैंदे हन या पैंदा सी पैंदे सन या पवेगा शब्द का इस्तेमाल होता है, तो आप वहाँ पर सकिया और सकदा सी के लिए could might का इस्तेमाल करेंगे, पैंदा है और पैंदे सन के लिए हैज़ टू और have to का इस्तेमाल करेंगे, पैंदा सी और पैंदे सन के लिए हैड टू और पवेगा शब्द के लिए will have to का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि आप पिछले लेसन्स में पढ़ चुके हैं। तो अब आपको इन सभी सिक्स मॉडल्स की पहचान और उनके रूल्स का पता लग गया होगा। अब आपको इन सभी मॉडल्स की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी है और आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको यहाँ पर एक एक्सरसाइज दी जा रही है। इस एक्सरसाइज में दिए गए सभी सेंटेंस को आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है और वहाँ पर आपको उन सेंटेंस को पहचानना है और उन सेंटेंस को पहचान कर उनके रूल्स के अकॉर्डिंग ही वो सेंटेंस बनाने हैं।
और इसके साथ साथ आपको प्रीवियस सेंटेंस की भी प्रैक्टिस करनी है और उन सेंटेंस की प्रैक्टिस करने के साथ साथ आपको सभी वोकेबुलरी को भी याद रखना है, क्योंकि अगर आपको सेंटेंस बनाने तो आ गए, लेकिन आपको वोकेबुलरी नहीं याद, यानी कि आपको ये नहीं पता कि किसी वर्ड का इंग्लिश में क्या मीनिंग है तो आप इंग्लिश को अच्छे तरीके से नहीं सीख पाएँगे। तो इंग्लिश सीखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको सभी सेंटेंस की अच्छी नॉलेज हो और आपको वोकेबुलरी भी अच्छी तरीके से आती हो। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि अभी तक आप टोटल 24 सेंटेंस सीख चुके हैं। Six simple sentence, three indefinite tense, three continuous tense, three perfect tense और थ्री परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस और सिक्स मॉडल्स। तो अभी तक आप 24 टोटल टेंस सीख चुके हैं। तो हम कह सकते हैं कि अभी तक आप 40 परसेंट इंग्लिश सीख चुके हैं, लेकिन 24 सेंटेंस सीखना ही बड़ी बात नहीं है। इन 24 सेंटेंस को सीखने के साथ साथ आपको इनकी कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है,
अगर आप
क्योंकि अगर आप ये 24 सेंटेंस सीख तो लेंगे, लेकिन अगर आपने इनकी प्रैक्टिस नहीं की तो आप इनको अच्छे तरीके से और पक्के तरीके से इंग्लिश नहीं सीख पाएँगे। तो इन 24 सेंटेंस को याद रखने और सीखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इनकी कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करें। और इन सेंटेंस की प्रैक्टिस के लिए आप कोई भी टॉपिक चुन सकते हैं, जैसे कि my school, my best friend, my favourite leader, my favourite teacher. इनमें से आप कोई भी टॉपिक चुन सकते हैं ताकि आप इन 24 सेंटेंस की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकें और ये 24 के 24 सेंटेंस आपके उस टॉपिक में इन्वॉल्व हो सकें।
मान लीजिए
जैसे कि आपने माई स्कूल टॉपिक चुना और उस माई स्कूल टॉपिक में सेंटेंस आ सकते हैं जैसे कि ओ स्कूल जांदे हन, टीचर पढ़ा रहे हन, बच्चे स्कूल जा चुके हन। तो इन सभी सेंटेंस जो कि आपने पीछे लेसन्स में सीखे हैं, ये सभी सेंटेंस आपके इस टॉपिक में इन्वॉल्व हो सकते हैं। और अगर आप ऐसा कोई टॉपिक चुनते हैं तो आपकी इन 24 सेंटेंस की अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है।
टॉपिक चुनते हैं
और अगर आप कोई ऐसा टॉपिक चुनते हैं और उस टॉपिक में आप उन 24 के 24 सेंटेंस इन्वॉल्व करते हैं, तो इस तरीके से आप उन 24 सेंटेंस की बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं।
और इसके साथ ही।
और इसके साथ ही आप कुछ हद तक एबल हो जाएँगे किसी भी टॉपिक को अच्छे तरीके से कंप्लीट करने में। और अब हम आपको बता देना चाहते हैं कि अब आपको अपने सारे के सारे सभी Revise Day और सभी पीछे सिखाए गए लेसन्स को रिवाइज करना है। और उन सेंटेंस के साथ साथ आपने अपनी वोकेबुलरी को भी रिवाइज करना है, क्योंकि इसके बाद यानी कि नेक्स्ट डे आपका एक ऑनलाइन टेस्ट है, जिस टेस्ट में इन सभी लेसन्स से क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो आपको उन सभी लेसन्स को रिवाइज करना है और अगर आप उन लेसन्स को रिवाइज नहीं करते हैं तो आप कल के टेस्ट में अच्छे तरीके से यानी अच्छे मार्क्स से सफल नहीं हो पाएँगे। तो कल के ऑनलाइन टेस्ट में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सभी लेसन्स की, सभी Revise Day की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करें और उन Revise Day और उन लेसन्स के साथ साथ वोकेबुलरी को भी याद करें, ताकि आप कल के टेस्ट में अच्छे तरीके से पास हो सकें। So good luck for your test.